यहां मांगो जो मांगना है, रूप सिंग जी बोले गुरु देव, मुझे मांगना ही नहीं आता, गुरु के बहुत कहने पर रूप सिंग जी बोले मुझे एक दिन, एक दिन का वक्त, एक दिन का वक्त दे दीजे, घर भालों से पूछ कर बताता हूँ, घर जाकर मां से पू पूछा तो बोली इतनी घरीबी है कुछ पैसे मांग लो फिर भी मन नहीं मांगा चोटी बेटी आती उसको उसने बोला पिता जी गुरू ने जब कहा कि मांगो तो कोई चोटी मोटी चीज ना मांग लेना इतनी चोटी बेटी की बात सुनके रूप सिंग जी बोले कल तू ही साथ चल गुरू से तू ही मांग लेना अगले दिन दोनों गुरू के पास गए रूप सिंग जी बोले गुरू देव मेरी बेटी आप से मांगेगी मेरी जगा और नन्नी बेटी बहुत समझदार थी रूप सिंग जी इतने गरीब थे घर के सारे लोग दिन में एक वक्त का खाना ही खाते थे इतनी तकलीफ होने के बावजूद भी उस नन्नी बेटी ने गुरू जी से क्या कहा गुरू देव मुझे कुछ नहीं चाहिए आपके हम लोगों पर बहुत एहसान है आपकी बड़ी रहमत है गुरू जी मुझे एक ही बात चाहिए कि आज हम दिन में एक बार ही खाना खाते है अगर कभी आगे ऐसा वक्त आए कि हमें चार-पाइज दिन में भी एक बार खान खाएं तब भी हमारे मुख से शुकराना ही निकले हम कभी शिकायत ना करें शुकर करने की आदत दे दो गुरू जी इस बात से गुरू जी इतने प्रसन हुए कि बोले जा बेटा अब तेरे घर के भंडार सदा भरे रहेंगे तू क्या तेरे घर पे जो आएगा वो भी खा सिम्रन दुख में अरदास हर विले शुकराना सुख में शुकराना दुख में शुकराना हर विले हर समय हर वक्त सिर्फ शुकराना रब तेरा शुकर है दातेया तेरा शुकर है ए मौला तेरा शुकर है सेवा सिम्रन सतसं करके तेरा शुकर मनाना आ जाए जिन्दगी ऐसे क कोई राज खुशी का तेरी तरफ इशारा करूं खुशियों से भर दे जोली सबकी हर दुख सहना आ जाए यही प्रारतना है